Hi friends, welcome back to Everstudy Classes. तो my dear friends, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारी 5 मिनट सीरीज में। और आज जो टॉपिक आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं वो जुड़ा है people and environment UGC NET paper 1 से। Air quality monitoring in India के ऊपर चर्चा करने वाले हैं। एयर क्वालिटी के बारे में बात करेंगे कि कौन से इंडिकेटर्स को देख के एयर क्वालिटी हम जान सकते हैं, और रिसेंटली कुछ इनिशिएटिव्स लिए हैं, कुछ नए टूल्स इंट्रोड्यूस किए हैं एयर क्वालिटी को मॉनिटर करने के लिए, उनकी भी चर्चा आपके साथ आज हम यहाँ पे करने वाले हैं। तो आइए अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो my dear friends, आगे बढ़ने से पहले एक बार जल्दी से आपको हमारे कोर्सेज के बारे में भी बता देते हैं। तो Paper 1 जो कि जनरल पेपर है उसके लिए हमारे पास है मिनी कॉम्बो पैक और कंप्लीट कोर्स। Paper 2 Commerce और मैनेजमेंट के लिए हमारे पास है free unit snapshot notes, unit wise explain past papers, practical units का कोर्स, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीरीज और Paper 2 का कंप्लीट कोर्स। Paper 1 और Paper 2 दोनों का कोर्स आप एक साथ भी परचेज कर सकते हैं एट अ डिस्काउंटेड प्राइस। तो my dear friends, अगर बात करें air quality monitoring in India, तो हमारे इंडिया के अंदर एयर की क्वालिटी को कौन मॉनिटर करता है? हमारे पास है जी सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड, उसे हम सीपीसीबी के नाम से भी जानते हैं। सेंट्रल पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड ये जो है एयर क्वालिटी को मॉनिटर करता है। उसके अलावा हमारे अलग-अलग शहरों में हमने national environmental engineering research institution setup किए हैं, तो वो भी हमारी एयर क्वालिटी को मॉनिटर करते हैं। देखो सीपीसीबी जो है एक बहुत इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन है आपके लिए, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि एक स्टेट्यूटरी ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि एक एक्ट के अंदर, एक स्टेट्यूट के अंदर इसे बनाया गया है। Ministry of environment forest and climate change के अंदर आती है, पर्यावरण मंत्रालय के अंदर ये हमारी जो बॉडी है वो आती है। 1974 में इसे स्टेब्लिश किया था अंडर दी वाटर एक्ट 1974, और साथ ही साथ इसको और भी बहुत सारे फंक्शंस जो हैं वो एयर एक्ट 1981 के अंदर भी दिए गए हैं। According to CPCB more than 131 cities, हमारे देश की 131 से ज्यादा सिटीज जो हैं वो हमारी जो लिमिट सेट की गई हैं पॉल्यूशन की उनको एक्सीड कर रही हैं। जो पीएम टेन की लिमिट्स हैं, जो नाइट्रोजन ऑक्साइड की लिमिट है, उन्हें हम एक्सीड कर रहे हैं। तो कहीं ना कहीं पोल्यूशन लेवल्स जो हैं हमारी सिटीज के अंदर वो बहुत ज्यादा बढ़ते जा रहे हैं और एयर क्वालिटी जो है वो गिरती जा रही है। तो my dear friends, यहाँ पे सवाल उठता है कि अगर हम एयर क्वालिटी की मॉनिटरिंग कर रहे हैं तो उनके अंदर हम किन चीजों पे ध्यान दे रहे हैं, कौन से पॉल्यूटेंट्स को हम कंसीडर करके चल रहे हैं। तो यहाँ पे हमारे पास 12 पॉल्यूटेंट्स हैं जिनको हम कंसीडर करते हैं एयर की क्वालिटी को मॉनिटर करने के लिए। Sulphur dioxide, nitrogen dioxide, particulate matter 10 and particulate matter 2.5।
ये छोटे छोटे पर्टिकुलेट मैटर होते हैं, छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, बहुत ज्यादा छोटे होते हैं, 2.5 वाले, बहुत डेंजरस होते हैं, हमारे बॉडी के अंदर लंग्स तक पहुंच जाते हैं और बहुत ज्यादा हार्मफुल हो सकते हैं हमारे लिए। इनसे थोड़े से जो बड़े पार्टिकल्स हैं वो पीएम टेन है और इसके अलावा ozone, lead, arsenic, nickel, carbon monoxide, ammonia, benzene, ये सारे जो हैं आपके पास पॉल्यूटेंट्स हैं जिनको आप कंसीडर करते हैं एयर क्वालिटी को मॉनिटर करने के लिए। However, across the cities only PM10, sulphur dioxide and nitrogen dioxide जो है उन्हें मॉनिटर किया जाता है। हमारे इंडिया के अंदर इन सभी पॉल्यूटेंट्स को मॉनिटर नहीं कर पा रहे हैं अक्रॉस ऑल द सिटीज, केवल कुछ चुनिंदा पॉल्यूटेंट्स को ही हम मॉनिटर कर पा रहे हैं। सारे पॉल्यूटेंट्स जो हैं वो केवल कुछ सिटीज में ही मॉनिटर हो पाते हैं। और अभी हाल ही में हमारे पास दो नए मॉडल आए हैं जी एयर क्वालिटी को मॉनिटर करने के लिए। हमारा जो आईएमडी है, इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट, उसने दो एयर क्वालिटी फोरकास्ट मॉडल्स जो है वो इंट्रोड्यूस किए हैं। उनका नाम बहुत ही इंटरेस्टिंग है, एक है जी सीलम और दूसरा है एनफ्यूजर। तो सीलम और एनफ्यूजर दो मॉडल्स हमारे पास आए हैं। देखो सीलम है system for integrated modelling of atmospheric composition और एनफ्यूजर आपके पास है एनवायरमेंटल इंफॉर्मेशन फ्यूजन सरफेस। तो अगर सीलम की बात करें तो ये हमारे पास हमें एटमॉस्फेयर की कॉम्पोजिशन पे, वाइल्ड फायर स्मोक पे और बहुत सारे सोर्सेज से डाटा इकट्ठा करके देता है, जैसे sea salt, pollen, blown dust. तो ये सारी चीजों को कंसीडर करके हमें एयर क्वालिटी के बारे में बताता है। और एनफ्यूजर जो है वो बेसिकली हम लेकर आए हैं to identify pollution hotspots in the national capital region. जो एनसीआर रीजन है, जो दिल्ली के आसपास वाला रीजन है, उसके अं-, अंदर पोल्यूशन को पहचानने के लिए इस मॉडल को इंट्रोड्यूस किया गया है। ये दोनों मॉडल जो हैं हमने फिनलैंड के साथ टेक्निकल कोलैबोरेशन के अंदर डेवलप किए हैं। तो यहाँ पे माय डियर फ्रेंड्स हमारे पास एक प्रैक्टिस क्वेश्चन है, तो इस क्वेश्चन को आपने सॉल्व करना है और अपने आंसर्स को कमेंट्स के थ्रू हमारे साथ जरूर से शेयर करना है। तो thank you my dear friends, ये था आज का हमारा एक छोटा सा डिस्कशन। उम्मीद करते हैं जो बातें आज आपके साथ डिस्कस करी वो आपको समझ में आई हैं। अगर आपको आज का डिस्कशन पसंद आया तो जरूर इस वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल पे नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर करना। Thank you friends, bye bye and take care.